Hello everyone, welcome back to organised learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं directorate of education G N C T of Delhi की तरफ से मिशन मैथमेटिक्स class 10 के लिए 28 नवंबर 2022 का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो क्या क्वेश्चन हमें दिया गया है, यदि कॉस ए प्लस बी एक बटे दो के बराबर है और साइन ए माइनस बी एक बटे दो है, जिसमें क्या कंडीशन दी गई है कि जो ये ए प्लस बी होगा ये ज़ीरो डिग्री एंगल से तो बड़ी होगी इसकी वैल्यू, लेकिन नब्बे डिग्री से छोटी या उसके बराबर हो सकती है, और ए जो है वो बी से बड़ा भी होगा। दो कंडीशन हमें दी गई है, ये और ये, और तो हमें ए और बी का मान ज्ञात करना है। If cos A plus B is equal to one by two and sine A minus B is equal to one by two, जहाँ पे A plus B zero degree और नाइन्टी डिग्री के बीच में होंगे या फिर A plus B ninety degree से के जो है इक्वल भी हो सकता है, और ए की वैल्यू बी से बड़ी होनी चाहिए। तो हमें फाइंड करनी है वैल्यूज़ किस किस की, ए और बी की। तो इस क्वेश्चन का सोल्यूशन हम देखते हैं। तो इस क्वेश्चन में जो सबसे पहले हम, हमें गिवन है वो सब लिख लेंगे। क्या क्या गिवन है, cos A plus B is equal to one by two और sine A minus B is equal to one by two. इसके साथ साथ ये दो कंडीशंस हैं हमारे पास कि ए प्लस बी की वैल्यू जो है वो ज़ीरो डिग्री से तो बड़ी होनी चाहिए और नाइन्टी डिग्री से छोटी या फिर उसके इक्वल होनी चाहिए, और साथ ही साथ ए जो है वो बी से बड़ा होना चाहिए। हमें फाइंड आउट क्या करना है, ए और बी। तो अब इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, जो सबसे पहले हमने जो, अ, कल की वीडियो में भी जो टेबल पढ़ी थी, हम उस वी-, अ, टेबल को जो है ड्रॉ कर सकते हैं, या अगर आपको याद हो चुकी है तो आप याद रख सकते हैं उसको। तो इस तरीके से वो टेबल हमने लिख ली। अब हमें क्या दिया गया है, cos A plus B is equal to one by two, ये हमने फर्स्ट इक्वेशन मान ली। अब हम टेबल में देखते हैं कि कॉस की कौन से डिग्री की वैल्यू पे जो है वन बाई टू वैल्यू आती है। तो वन बाई टू कौन से पे आती है, कॉस सिक्सटी पे। तो हम इसको वन बाई टू को ऐसे भी लिख सकते हैं, cos sixty is equal to one by two. तो जब हमने फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को कंपेयर किया तो ये दोनों साइड इक्वल है, तो ये दोनों साइड भी तो इक्वल आएगी, तो इसलिए ए प्लस बी किसके इक्वल आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री के इक्वल। ऐसे ही जो हमें दूसरी इक्वेशन दी गई है sine A minus B is equal to one by two, उसको हम लिख लेते हैं। अब देखते हैं साइन की कितने डिग्री की वैल्यू पे वन बाई टू वैल्यू है, तो वो दी गई है साइन के थर्टी डिग्री पे वन बाई टू है। तो सेम ऐसे ही sine thirty is equal to one by two, ये फोर्थ इक्वेशन आ जाएगी। और जब हमने थर्ड और फोर्थ इक्वेशन को कंपेयर किया तो हमारे पास जो ये ए माइनस बी वैल्यू है ये थर्टी डिग्री के इक्वल आ जाएगी। अब जो हमारे पास ये फर्स्ट इक्वेशन और ये जो सेकंड इक्वेशन आई है, हम इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देते हैं। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये plus B is equal to sixty degree और A minus B is equal to thirty degree. जब इसको हमने ऐड किया तो ये प्लस बी और माइनस बी तो कैंसिल आउट हो गए और ए प्लस ए कितना हो गया, two A is equal to sixty और थर्टी नाइन्टी डिग्रीज। ए कितना हो गया, ninety degree divided by two यानी कि फोर्टी फाइव डिग्रीज।
अब ए की जो ये वैल्यू आई है 45 डिग्री, इसको हम इस इक्वेशन में पुट कर लेते हैं। तो जब हमने इसको पुट किया तो 45 degree plus B is equal to 60 degree, जो क्या इंप्लाई करता है कि B is equal to 60 degree, और इसको इधर लेकर जाएंगे तो माइनस फोर्टी फाइव डिग्रीज। तो बी की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, बी की वैल्यू आ गई है 15 डिग्रीज। तो इसलिए ए और बी दोनों क्या आ गए हमारे पास, ए आ गया 45 डिग्री और बी आ गया 15 डिग्रीज। अब ये दोनों जो है, ये दो कंडीशंस थी, इनको भी सेटिस्फाई कर रहे हैं। इन्होंने बोला था ए प्लस बी जो है वो ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए और 90 के या तो इक्वल होना चाहिए या उससे कम होना चाहिए। तो जब हमने 45 और 15 को प्लस किया तो कितना आया, 60 डिग्रीज। तो ये ज़ीरो से बड़ा और 90 से छोटा है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। दूसरी कंडीशन क्या थी कि ए जो है बी से बड़ा होना चाहिए, तो ए कितना आया है 45 और बी कितना है 15, तो 45 बड़ा है ना 15 से, तो इसलिए ये दोनों कंडीशंस भी हमारे पास सेटिस्फाई हो जाती हैं। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो आशा है आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।